तो हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel success tuition cksir में। मैं हूं chansraful sir. दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं बताने वाला हूं क्लास बारहवीं का बहुत ही VVI ऑब्जेक्टिव प्रश्न, जो कि विषय जो है chemistry से लेकर के आए हैं। तो चलिए दोस्तों, यदि इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इस चैनल को लाल बटन को दबाकर सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को भी दबा दीजिएगा, जिससे कि मैं जितना भी और वीडियो अपलोड करूँ तो आप तक सबसे पहले पहुँचे और आप सबसे पहले देख सकें। तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं, जो कि सीधे आपसे बोर्ड से लड़ेगा दोस्तों, और वो भी बहुत ही VVI प्रश्न है। तो चलिए देखते हैं कि पहला प्रश्न क्या कह रहा है। दोस्तों पहला प्रश्न कह रहा है कि ए तथा बी तत्वों से बना एक यौगिक का संरचना क्रिस्टलीय होता है, जिसमें ए घन के कोने पर तथा वाई के परमाणु फलक केंद्र पर अवस्थित है। इस यौगिक का सूत्र क्या होगा? तो दोस्तों इस यौगिक का सूत्र होता है ए बी थ्री, यानी कि जो आपका ऑप्शन नंबर ए है बिल्कुल सही जाएगा। सिंपली आप ए पे टिक आउट कर लेंगे, ए बी थ्री का जो है दोस्तों सही हो जाएगा। चलिए दोस्तों अगला क्वेश्चन देखिए क्या कर रहा है। कहता है कि किसका क्वथनांक एक वायुमंडलीय दाब पर सबसे अधिक होता है, यानी किसका क्वथनांक वायुमंडलीय दाब पर सबसे अधिक होता है। तो दोस्तों ये होता है, आपको पता होना चाहिए कि जीरो से one M B S C L two, यानी कि आपका ऑप्शन जो बी है यानी ख जो है बिल्कुल सही हो जाएगा, ख इसका आंसर बिल्कुल सही हो जाएगा दोस्तों। तो चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर हम लोग बढ़ते हैं। तो अगला प्रश्न कहता है कि फैराडे के विद्युत विच्छेदन का द्वितीय नियम संबंधित है, यानी यह जो है दोस्तों किससे संबंधित है? तो यह विद्युत अपघट्य के समतुल्य भार से, यानी कि जो आपका डी ऑप्शन है यानी घ जो ऑप्शन है दोस्तों बिल्कुल सही हो जाएगा, विद्युत अपघट्य के समतुल्य भार से। तो चलिए दोस्तों हम लोग चौथा प्रश्न की बात करते हैं। तो चौथा प्रश्न कहता है कि हीलियम का मुख्य स्रोत क्या है। हालांकि दोस्तों यह तो आपको याद ही होगा, चूँकि बहुत ही अच्छा प्रश्न है और ये पूछता भी है प्रश्न। तो दोस्तों हीलियम का जो सबसे अच्छा स्रोत है आपको पता होना चाहिए मोनाजाइट है, यानी ख जो आपका ऑप्शन है बिल्कुल सही हो जाएगा। सिंपली आप सब पे टिक, ख पे टिक आउट कर लेंगे। चलिए दोस्तों अगले क्वेश्चन की ओर हम लोग बढ़ते हैं। देखिए तो पांचवा प्रश्न कहता है, तो चलिए दोस्तों पांचवा कहता है कि N I C O three O four में निकल की ऑक्सीकरण संख्या क्या है। दोस्तों ऑक्सीडेशन नंबर पूछ रहा है यहाँ पे, एन आई सी ओ के होल फोर में निकल का ऑक्सीकरण संख्या क्या होगा, यानी ऑक्सीडेशन नंबर क्या होगा। तो दोस्तों इसका ऑक्सीडेशन नंबर यानी कि ज़ीरो होगा, यानी जो आपका ख सॉरी ग आंसर है बिल्कुल सही हो जाएगा। सिंपली आप ग पे सर टिक आउट लगा लेंगे। चलिए दोस्तों देखते हैं छठा प्रश्न। छठा प्रश्न कह रहा है कि निम्नलिखित में कौन हाइड्रोजन बंधन नहीं बनाता है। दोस्तों निम्न में से कौन हाइड्रोजन बंधन, दोस्तों एच सी एल जो है यह जो है हाइड्रोजन बंधन नहीं बनाता है, यानी कि घ जो आपका आंसर है बिल्कुल सही जगह घ पे आप सिंपली टिक आउट कर लेंगे। चलिए दोस्तों अगले क्वेश्चन की ओर हम लोग बढ़ते हैं, देखते हैं कि अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है। सेवन प्रश्न, तो सेवन प्रश्न कहता है कि एल्किन का सामान्य सूत्र क्या है। दोस्तों ये तो बहुत ही सरल क्वेश्चन है और आपको याद ही होगा। एल्किन का सामान्य सूत्र C N H two N होता है दोस्तों, यानी कि जो आपका क ऑप्शन है बिल्कुल सही हो जाएगा। सिंपली आपका पे टिक आउट कर लेते हैं। चलिए दोस्तों बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। तो देखिए दोस्तों आठ जो प्रश्न है कहता है कि इनमें से किसमें आइसोप्रीन इकाई है। तो दोस्तों प्राकृतिक रबर में जो होता है आइसोप्रीन इकाई होता है, यानी कि आपका जो ऑप्शन क है बिल्कुल सही हो जाएगा। सिंपली आप दोस्तों क पे टिक आउट कर लेंगे। चलिए दोस्तों नवा प्रश्न हम लोग देख लेते हैं। तो नाइन प्रश्न कहता है कि कैल्शियम फॉर्मेट का श्रवण करने पर प्राप्त होता है, यानी कैल्शियम फॉर्मेट का श्रवण करने पर क्या प्राप्त होता है। तो दोस्तों एच सी एच ओ, यानी कि जो आपका ऑप्शन बी है, सॉरी ख है दोस्तों सही हो जाएगा, यानी कि H H C H O प्राप्त होता है। चलिए दोस्तों दस प्रश्न को देखते हैं हम लोग। दस प्रश्न कहता है कि किसी प्रतिक्रिया के लिए, किसी प्रतिक्रिया के लिए दर स्थिरांक का इकाई मोल प्रति लीटर प्रति सेकंड है, तो प्रतिक्रिया की कोटि क्या होगी। दोस्तों प्रतिक्रिया की कोटि जो होगी शून्य होगी, यानी कि जो आपका ऑप्शन ए है क बिल्कुल सही हो जाएगा। चलिए दोस्तों बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर, देखते हैं ग्यारह प्रश्न। दोस्तों मैं जितने भी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन बता रहा हूँ सारे के सारे भी वी आई ऑब्जेक्टिव प्रश्न है, आप याद रखेंगे जिससे कि आपको एग्जाम में जरा सा भी दिक्कत ना हो। चलिए दोस्तों ग्यारह प्रश्न कहता है कि सेल प्रतिक्रिया स्वतः होती है जब, यानी सेल प्रतिक्रिया स्वतः होती है कब, यानी कहता है ऑप्शन में डायरेक्ट दोस्तों मैं आंसर बता रहा हूँ, क्योंकि ऑप्शन पढ़ेंगे तो समय ज़्यादा लग जाएगा, इसलिए मैं आंसर केवल बता रहा हूँ। तो यानी कि ये होता है दोस्तों ए डेल जे डिग्री ऋणात्मक होता है दोस्तों। चलिए दोस्तों अगले क्वेश्चन की ओर हम लोग बढ़ते हैं, यानी कि ख जो आपका ऑप्शन है बिल्कुल सही हो जाएगा, सिंपली ख पे टिक आउट कर लेना है। आगे कहता है कि कोहरा कौन कोलाइडी सिस्टम है। दोस्तों बहुत अच्छा प्रश्न है, वी वी आई प्रश्न है दोस्तों, ये हमेशा पूछता है और इसे आप वी वी आई लिख लेंगे दोस्तों। बहुत ही ये जो है इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है। बारह प्रश्न कहता है कि कोहरा कौन कोलाइडी सिस्टम है। तो कोहरा जो है दोस्तों द्रव का गैस में या जो है कोलाइडी सिस्टम है, यानी कि द्रव का गैस में, यानी कि जो आपका ख ऑप्शन है बिल्कुल सही हो जाएगा दोस्तों। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर हम लोग बढ़ते हैं। तो देखिए तेरह प्रश्न कह रहा है कि इनमें से कौन प्रतिचुंबकीय है। दोस्तों इनमें से कौन प्रतिचुंबकीय है? प्रतिचुंबकीय दोस्तों प्रतिचुंबकीय कह रहा है। तो दोस्तों आपको पता होगा कि यहाँ जो है ऑप्शन दिया हुआ है C O two plus, N I two plus, C O two plus और जेड एन टू प्लस। दोस्तों जेड एन टू प्लस है, यानी कि घ जो आपका आंसर है बिल्कुल सही हो जाएगा दोस्तों। इसमें जेड एन टू प्लस जो है प्रतिचुंबकीय पदार्थ है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर हम लोग बढ़ते हैं। कहता है चौदह प्रश्न कि भूरे वाला संकुल एफ ई एच टू ओ के हॉल पावर पाँच है। कहता है एन ओ कि एस ओ फोर में एफ ई का ऑक्सीडेशन नंबर कहता है कि ऑक्सीकरण अवस्था है, यानी कि ऑक्सीडेशन नंबर पूछ रहा है दोस्तों। तो इसका तो ऑक्सीडेशन नंबर हो जाएगा दोस्तों प्लस वन होगा, यानी कि जो आपका ऑप्शन ए क है बिल्कुल सही हो जाएगा। क पे सिंपली आप टिक आउट कर लेंगे। तो चलिए दोस्तों देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर हम लोग बढ़ते हैं। दोस्तों यह कहता है कि अमोनिया को शुष्क किया जाता है, यानी कि अमोनिया को किसके द्वारा दोस्तों शुष्क किया जाता है? तो अमोनिया को सांद्र H two S O four के द्वारा शुष्क किया जाता है, यानी कि जो आपका ऑप्शन ग है बिल्कुल सही हो जाएगा, सही हो जाएगा। सिंपली आप ग पे टिक आउट कर लेंगे। चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर हम लोग बढ़ते हैं। तो सोलह प्रश्न का था कि विटामिन सी है, यानी विटामिन सी जो है क्या है? तो विटामिन सी जो है दोस्तों आपको पता होना चाहिए कि एस्कॉर्बिक अम्ल है, एस्कॉर्बिक अम्ल, यानी कि ख जो आपका ऑप्शन है बिल्कुल सही हो जाएगा दोस्तों, ख पे सिंपली आप टिक आउट कर लेंगे। चलिए दोस्तों बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर, देखते हैं सत्रह प्रश्न क्या कर रहा है। सत्रह प्रश्न करा कि एक डिग्री, दो डिग्री तथा तीन डिग्री अल्कोहल के बीच अंतर दिखाया जाता है, यानी कि किस विधि के द्वारा दोस्तों है एक डिग्री, दो डिग्री तथा तीन डिग्री अल्कोहल के बीच अंतर दिखाया जाता है। तो दोस्तों आपको ये जो है ऑक्सीकरण विधि के द्वारा भी दिखाया जाता है, ल्यूकास परीक्षण होता है, वेक्टर पेयर परीक्षण, यानी कि घ जो आपका ऑप्शन है बिल्कुल सही हो जाएगा, यानी सभी के द्वारा दिखाया जाता है, सभी के द्वारा दिखाया जाता है। तो आपको घ पे सिंपली टिक आउट कर लेना है। चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। देखिए अठारह जो प्रश्न कह रहा है कि इनमें से कौन सबसे अधिक क्षारीय है। दोस्तों इनमें से जो कौन सबसे अधिक क्षारीय है, यानी कि सी एच थ्री के होल टू एन एच जो है सबसे अधिक क्षारीय होता है, यानी कि आपका जो ऑप्शन ग है बिल्कुल सही हो जाएगा दोस्तों, ग पे सिंपली आप टिक आउट कर लेंगे। तो चलिए दोस्तों बढ़ते हैं उन्नीस प्रश्न की ओर, देखते हैं कि उन्नीस प्रश्न क्या कर रहा है। तो उन्नीस प्रश्न कहता है कि सोडियम सल्फेट का जलीय घोल में अक्रिय इलेक्ट्रोड का उपयोग कर विद्युत विच्छेदन किया जाता है तो कैथोड एवं एनोड पर क्या प्राप्त होता है। बहुत अच्छा प्रश्न है दोस्तों, इसे आप लोग भी, भी आई लिख लेंगे, बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है। कह रहा है कि सोडियम सल्फेट का जलीय घोल में अक्रिय एल को कराया हाँ अक्रिय एल इलेक्ट्रोड इलेक्ट्रोड का प्रयोग उपयोग कर विद्युत विच्छेदन किया किया जाए तो कैथोड एवं एनोड पर क्या प्राप्त होगा? तो दोस्तों कैथोड एवं एनोड पर जो है एच टू ओ टू प्राप्त होगा, यानी कि जो आपका क ऑप्शन है बिल्कुल सही जगह सिंपली आप एक क पे टिक आउट कर लेंगे, एच टू ओ टू मिलता है। चलिए बढ़ते हैं उन्नीस प्रश्न की ओर और देखते हैं कि उन्नीस प्रश्न क्या। देखिए बीस जो प्रश्न कर रहा है कि किसी प्रतिक्रिया का अर्ध जीवन काल अभिकारक के आरंभिक सांद्रण के व्युत्क्रमानुपाती होता है तो प्रतिक्रिया की कोटि होती है। दोस्तों ये भी बहुत ही वीवीआई प्रश्न है। कह रहा है कि किसी प्रतिक्रिया का अर्ध जीवन काल अभिकारक के आरंभिक सांद्रण के व्युत्क्रमानुपाती होता है तो प्रतिक्रिया की कोटि होती है। तो दोस्तों प्रतिक्रिया की कोटि जो होती है दो होती है, यानी कि ग जो आपका ऑप्शन है बिल्कुल सही हो जाएगा। सिंपली आप ग पे टिक आउट कर लेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं किस प्रश्न, एक इस प्रश्न कहता है कि कौन एंजाइम ग्लूकोज को अल्कोहल में परिवर्तित करता है। ये भी वी वी आई प्रश्न है। कौन एंजाइम ग्लूकोज को अल्कोहल में परिवर्तित करता है? तो दोस्तों वो जो है आपका जाइमेज है, यानी कि आपका ऑप्शन जो ग है बिल्कुल सही जाएगा। सिंपली आप ग पे टिक आउट कर लेंगे। चलिए दोस्तों बाईस प्रश्न की ओर हम लोग देखते हैं। तो बाईस प्रश्न कहता है कि बेंजीन में एन एच टू समूह है, यानी कि बेंजीन में एन एच टू जो समूह है दोस्तों आपको पता होना चाहिए कि आर्थो एवं पारा डायरेक्टिंग का है, यानी कि आपका जो ऑप्शन ग है बिल्कुल सही हो जाएगा। सिंपली आपका पे टिक आउट कर लेंगे। चलिए बढ़ते हैं तेईस प्रश्न की ओर। देखिए तेईस प्रश्न कह रहा है कि अल्कोहल के एस्टेरिफिकेशन का क्रम है। तो दोस्तों अल्कोहल के एस्टेरिफिकेशन का जो क्रम है आपको पता होना चाहिए कि एक डिग्री लेस देन दो डिग्री लेस देन तीन डिग्री, यानी कि जो आपका ऑप्शन ख है बिल्कुल सही हो जाएगा एक दो तीन। दोस्तों ख जो है बिल्कुल सही हो जाएगा, सिंपली आप ख पर टिकट कर लेंगे। चलिए चौबीस प्रश्न कहता है कि सामान्य ताप एवं दाब पर किसी गैस के एक मोल का आयतन। बहुत अच्छा प्रश्न है, वी वी आई प्रश्न है दोस्तों, वी वी आई प्रश्न है, एकदम आपको याद ही रखना होगा इस प्रश्न को। तो कहता है कि सामान्य ताप पर दाब पर किसी गैस के एक मोल का आयतन होता है। तो दोस्तों आपको पता होना चाहिए कि 22.4 लीटर होता है, यानी कि ख जो आपका ऑप्शन है बिल्कुल सही हो जाएगा। ख चौबीस का जो है दोस्तों ख ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। चलिए पच्चीस प्रश्न देखिए, कह रहा है कि कौन ताप द्वारा प्रवाहित नहीं होता है, कौन ताप द्वारा प्रवाहित नहीं होता है। तो दोस्तों मोललता जो है ताप द्वारा प्रवाहित नहीं होता है, यानी कि आपका ख जो ऑप्शन है एब्सोल्युटली राइट हो जाएगा। सिंपली आपको टिक आउट कर लेना है ख पे, मोललता। चलिए छब्बीस प्रश्न देखते हैं कि आयरन कहता है दोस्तों कि आयरन के निष्कर्षण में उत्पन्न धातु मल है, यानी कि आयरन के निष्कर्षण में उत्पन्न धातु मल को हम लोग दोस्तों उसको क्या कहते हैं, यानी क्या होता है धातु मल।
आयरन के निष्कर्षण में? तो ये होता है C A S I O three, यानी कि घ जो आपका ऑप्शन है बिल्कुल सही हो जाएगा। सिंपली आप घ पे टिक आउट कर लेंगे, C A S I O three. चलिए दोस्तों अगले क्वेश्चन की ओर हम लोग बढ़ते हैं, देखते हैं सत्ताईस प्रश्न क्या कर रहा है। सत्ताईस प्रश्न कहता है कि लैथेनाइड संकुचन का अर्थ क्या है। बहुत ही वी आई प्रश्न है, लैथेनाइड संकुचन का अर्थ क्या है? तो दोस्तों लैंथेनाइड संकुचन का जो अर्थ है आपको पता होना चाहिए कि आयनिक त्रिज्या में कमी, यानी आपका जो ग ऑप्शन है बिल्कुल सही जाएगा, आयनिक त्रिज्या में कमी सिंपली। तो चलिए दोस्तों अट्ठाईस प्रश्न देखिए कह रहा है कि ईथर की उपस्थिति में एल्काइल हैलाइड तथा सोडियम धातु के बीच प्रतिक्रिया क्या कहलाती है। बहुत ही vvi प्रश्न है दोस्तों। इसके बीच की जो प्रतिक्रिया है वुर्ज प्रतिक्रिया कहलाती है, यानी कि जो आपका क जो ऑप्शन है बिल्कुल सही हो जाएगा, सिंपली आपका पे टिक आउट कर लेंगे। तो चलिए दोस्तों आज के लिए बस इतना ही, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, और अगला वीडियो भी बहुत ही धमाकेदार होने वाला है। तो मैं फिर से आपको याद दिलाना चाहूँगा कि दोस्तों यदि अभी तक आप इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ लाल बटन को दबा कर सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को भी दबा दीजिए और अपने दोस्तों के पास भी शेयर कर दीजिए। तो चलिए दोस्तों फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, आज के लिए बस इतना ही। जय हिंद, वंदे मातरम।